मध्यप्रदेश मौसम की लाइव अपडेट। मध्यप्रदेश में चक्रवाती तूफान महा का और बुलबुल का असर। मध्यप्रदेश के इन तेईस जिलों में भारी बारिश की चेतावनी। क्या रहेगा अगले 24 घंटों का मौसम? तो स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब न्यूज़ चैनल में और मैं हूं आपका होस्ट दोस्त कुलदीप पांडे। दर्शकों, आज की इस वीडियो में हम बात करने जा रहे हैं मध्यप्रदेश मौसम की लाइव अपडेट के विषय में। तो क्या है पूरी जानकारी जानने के लिए इस वीडियो को अंत तक अवश्य देखें और यदि आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, इस तरह का अपडेट न्यूज़ मध्यप्रदेश में सबसे पहले प्राप्त करने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन दबा दें, जिससे इस तरह का अपडेट न्यूज़ आप तक तुरंत पहुंच पाए और आप उनसे लाभान्वित हो सके। दर्शकों, यदि वीडियो पसंद आए तो लाइक करें और अधिक से अधिक लोगों तक शेयर करें। आइए बढ़ते हैं अपडेट की ओर, जान लेते हैं अपने अपडेट को विस्तार से। दर्शकों, आपको बता दें कि चक्रवाती महा का असर अभी खत्म नहीं हुआ था कि अब चक्रवात बुलबुल का खतरा बढ़ गया है। बंगाल की खाड़ी में बनने वाले चक्रवात तूफान बुलबुल का असर मध्य प्रदेश में नहीं पड़ेगा, लेकिन अरब सागर में उठे चक्रवाती तूफान महा का असर प्रदेश में जरूर देखने को मिल रहा है। गुरुवार को राजधानी भोपाल समेत मध्य प्रदेश में कई स्थानों पर बारिश हुई। सक्रिय चक्रवात तूफान महा का प्रभाव प्रदेश के कमजोर हुआ है, हालांकि जाते जाते इसका प्रभाव देखने को मिल सकता है। भोपाल स्थित मौसम विज्ञान केंद्र के मिली जानकारी के अनुसार इसके प्रभाव से मध्यप्रदेश के 23 जिलों में गरज चमक के साथ बौछारें पड़ सकती है। गुरुवार को प्रदेश में कई स्थानों पर तेज और हल्की बारिश हुई। भोपाल में शाम चार बजे तक धूप खिली हुई थी, लेकिन इसके कुछ ही देर बाद आसमान में बादल छा गए और शाम पाँच बजे से बादलों की गड़गड़ाहट के साथ बारिश की तेज बौछारें शुरू हो गई। पिछले 24 घंटों में शामपुर में 24 मिलीमीटर, सागर में 10, ग्वालियर में जीरो दशमलव दो, उज्जैन में जीरो दशमलव चार, गुना में जीरो दशमलव सात मिलीमीटर तथा झाबुआ, अलीराजपुर, श्योपुर एवं शिवपुरी में भी बारिश हुई थी। मौसम विज्ञान केंद्र भोपाल के वरिष्ठ वैज्ञानिक पी के शाह ने बताया है कि तूफान महा अभी गुजरात के तटीय बेरावल बेरावल के से करीब 80 किलोमीटर तथा दीव से 70 किलोमीटर दूर है। तूफान रात में इन तटवर्ती स्थानों में टकराएगा। इसके असर से पश्चिमी मध्य प्रदेश के इंदौर एवं उज्जैन संभागों के जिलों में भी मध्यम वर्षा हो सकती है। भोपाल एवं होशंगाबाद में संभाग में भी हल्की से मध्यम वर्षा हो सकती है। आइए जान लेते हैं कौन कौन से जिलों में बारिश की संभावना है। तो मौसम विभाग के अनुसार के आगामी 24 घंटों में मध्य प्रदेश के खंडवा, खरगोन, बुरहानपुर, धार, इंदौर, अलीराजपुर, झाबुआ, देवास, बड़वानी, उज्जैन, नीमच, रतलाम, शाजापुर, आगर, मंदसौर, भोपाल, सीहोर, बैतूल, हरदा, गुना, अशोकनगर, शिवपुरी एवं श्योपुर कला जिलों में गरज चमक के साथ बौछारें पड़ सकती हैं और हल्की, हालांकि इनके अलावा शेष जिलों में मौसम शुष्क बना रहेगा।